Hi everyone, welcome to my channel. तो आज का जो वीडियो है ना, ये थोड़ा सा इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। बहुत दिनों से आप लोग मुझे कमेंट कर रहे थे कि कैसे BREAST milk को मैं पंप करके store करती हूँ, कैसे आप store कर सकते हैं बेबी को, कैसे वो पिला सकते हैं, इसके बारे में एक वीडियो बनाऊँ। तो आज का वीडियो जो है ये उसी टॉपिक पे है। तो मैं पाँच महीने से अपने बच्चे को रात में जो फीड कराती हूँ ना, वो करवाती हूँ BREAST milk पंप किया हुआ बॉटल से, ताकि रात को जो है नींद जो है वो अच्छी आए और जो पापा हैं वो बेबी को फीड करा सके। तो आपको बॉटल से अगर फीड करा रहा है तो उसका सबसे बड़ा एडवांटेज यही है कि आप ही नहीं, आपके फैमिली मेंबर्स भी बेबी को फीड करा सकते हैं। तो इसीलिए दिन भर तो ठीक है आप डायरेक्टली पिला लोगे BREAST milk, पर अगर आप पंप करके रखते हो तो रात को या कभी आप ट्रैवल कर रहे हो, बाहर जा रहे हो तो आसानी हो जाती है। तो पहले मैं फटाफट थोड़े बहुत क्वेश्चंस का आंसर दूंगी जो कंफ्यूजन लोगों को होता है कि कब तक आप store करके रख सकते हो। देखिए, अगर आपने BREAST milk पंप कर लिया है ना, तो रूम टेम्परेचर में आप आराम से उसको छः घंटे के लिए रख सकते हो। तो छः घंटे तो कोई दिक्कत की बात है ही नहीं है, आप आराम से जिस बॉटल में निकालते हो उसी में रख लो और उसके बाद आप फीड करा सकते हो। पर अगर आपको छः घंटे से ज़्यादा रखना है BREAST milk को तो क्या करेंगे, उस केस में आप उसको फ्रिज में store कर सकते हो। अब आप देखिए, फ्रिज में भी store कर सकते हो, डीप फ्रिज में भी store कर सकते हो, पर store कैसे करें ये क्वेश्चन आता है। बॉटल में करना है, किस में करना है? तो देखिए, store करने के लिए ऐसे स्पेशल बैग्स आते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ब्रांड के मिल जाएंगे। मैं यहाँ पे जो आपको दिखा रही हूँ वो पिजन ब्रांड का है। तो देखिए करना क्या है आपको, आप इसको खोलोगे, इसके साथ में आपको मिलते हैं बहुत सारे ऐसे अलग अलग पाउचेज, इसी में आपको store करके रखना है। तो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये देखिए ऐसा सा एक पैक आता है, इसके अंदर आप BREAST milk को store करो। आप चाहो तो यहाँ पे मेंशन भी कर सकते हो कि आपने किस तारीख को store किया, अगर आपको उसको डीप फ्रिज में रखना है तो। तो देखिए इस तरीके से आप इसमें डाल दो और ये रहा पाउच। बहुत अच्छा होता है, मैं पिछले पाँच महीने से यूज़ कर रही हूँ, कोई दिक्कत नहीं होता। पर हाँ, वन टाइम में आपको एक ही पाउच यूज़ करना है। मतलब आपने अगर इसको पूरा रिफिल कर दिया, फिर इसमें से मिल्क निकाल करके यूज़ कर लिया, तो दोबारा इसको धो करके यूज़ नहीं करना है, एक ही बार store करना है। तो मतलब अगर आपने बारह महीने store किए डीप फ्रिज में और इसी में store किया, कोई दिक्कत नहीं है। पर ऐसा मत करिएगा कि दो महीने बाद निकाला इसमें से मिल्क और फिर इसको धो दिया और यूज कर लिया, बेसिकली वैसा नहीं करना है, ठीक है। Now next question आता है कि BREAST milk एक्सट्रैक्ट करने के लिए कौन से पंप का यूज हम कर सकते हैं, मैं कौन सा यूज कर रही हूँ, चलिए मैं आपको वो दिखाती हूँ। पिछले पांच महीने से मैं ये वाला पंप यूज कर रही हूँ, लव लैब का। इसका डिटेल वीडियो मैंने बनाया है, आपको मैं लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप व्लॉग चेक कर सकते हैं। तो उसमें कंप्लीट डिटेल दिया हुआ है कि कैसे इसको आप यूज़ कर सकते हैं। बहुत कन्वीनियंट है, मैं यूज़ कर रही हूँ। लेकिन ये जो है ये हैंड्स फ्री वाला नहीं है, मतलब आपको इसको लेकर के बैठना पड़ेगा इससे पंप करने के लिए। पर अगर आपको ऑन the go निकालना है मिल्क, मतलब काम भी कर रहे हो और आप चाहते हो कि आपका मिल्क एक्सट्रैक्ट भी हो जाए, तो उस केस में देखिए आप हैंड्स फ्री भी यूज़ कर सकते हो। मैंने रिसेंटली ये हैंड्स फ्री में स्विच किया है क्योंकि मैं ट्रैवल करने वाली हूँ, तो मैं सोच रही हूँ मैं ये यूज़ करूँगी। तो ये भी बहुत ज़्यादा कन्वीनियंट है, मैं आपको इसका भी लिंक दे दूंगी। ये भी लव लैब ब्रांड का है, तो अफोर्डेबल प्राइस में आपको मिल जाएगा।
हैंड्स फ्री का फायदा ये है ना कि आप इसको ब्रा के अंदर डाल लो और जो काम आप कर रहे हो वो काम आप करते रहो और आपका जो मिल्क है वो भी एक्सट्रैक्ट हो जाएगा, आपको अलग से टाइम निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो ये जो हैंड्स फ्री वाला है इसको यूज करना बहुत आसान है। कैसे काम करता है मैं बताती हूँ। पहले तो ये वाला जो पार्ट आप देख रहे हो ये इसका स्क्रीन वाला पार्ट है, मैं आपको ऑन करके दिखाती हूँ। ये देखिए, इसको आपको चार्ज कर लेना है। तो चार्ज करने के लिए यहाँ पे देखिए केबल दिया हुआ है, इससे आप चार्ज कर लो। उसके बाद एक मिनट, इसको क्या करना है आपको इसमें फिट कर देना है। ये मेनली वो पार्ट है जो आपके कप्स हैं जो ब्रेस्ट से अटैच होगा, इसी में मिल्क एक्सट्रैक्ट होगा, मतलब store भी हो जाएगा। तो इसको लेना है और इसको यहाँ पे आपको प्रेस कर देना है, बस इसे दबा देंगे तो ये देखिए इसमें अटैच हो गया। अब इस पार्ट को आपको डाल लेना है अपने ब्रा में और उसके बाद में आप उसको ऑन कर देना है। यहाँ पे आपको एल वन लेवल दिख रहा है, इसको आप इंक्रीज कर दो जितना आपको इंटेंसिटी चाहिए, तो ये एल नाइन तक में जाएगा। तो आप इसको कम भी कर सकते हो, ज़्यादा भी कर सकते हो और अलग अलग मोड भी है। ये वाले मोड में थोड़ा ज़्यादा एक्सट्रैक्ट होगा मिल्क, तो इसका भी लेवल आप कम ज़्यादा कर सकते हो। फिर एक और मोड आ गया। इस तरीके से जो भी मोड आपको सूटेबल लगे वो आप सिलेक्ट कर सकते हो। तो इसमें बहुत सारे दिए हुए हैं मोड्स अलग अलग। साथ में इसके आएगा यूजर मैनुअल, उसको आप अच्छे से पढ़ लीजिएगा। इसको क्लीन करना बड़ा आसान है, तो बेसिकली इसको आपको निकाल देना है। उसके बाद देखिए ये कप जो है इसको ऐसे निकाला, आप इसको वॉश कर सकते हो इजीली। तो क्लीन करना बड़ा आसान, बहुत ही अच्छा है। लिंक मैं आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। लव लैब के ब्रांड की मैं बहुत चीज़ें यूज़ कर रही हूँ बेबी के लिए भी, तो बहुत अच्छा होता है, चेकआउट कर सकते हो। अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि इसको WARM कैसे करें। मतलब फ्रिज में हमने डाल दिया पाउच, ठीक है, पर अब बेबी को हमें पिलाना है तो हम तो ठंडा नहीं पिलाएंगे, तो हमें उसको पिलाना है WARM. तो WARM कैसे करेंगे? तो देखिए WARM करने के लिए वार्मर मशीन आता है। तो यहाँ पे मेरे पास ये मशीन है, देखिए बहुत ईजी है। बॉटल में मिल्क डाल दिया, उसके बाद में इस मशीन में देखिए यहाँ पे मैंने पानी भर दिया। पानी भरने के बाद में इस बॉटल को उसके ऊपर रख देना है। अब यहाँ पे अलग अलग दिया हुआ है फीचर्स कि आपको कितने देर के लिए इसको गर्म करना है। तो इस तरीके से आप मिल्क को WARM कर सकते हो। अब अगर आप ये मशीन नहीं लेते हो तो आप इसको पतीले में भी ऑफकोर्स कर सकते हो। तो पाउच से बॉटल में डाल लीजिए मिल्क, पतीले में पानी गर्म करिए, बॉटल को उसमें रख दीजिए, तो भी थोड़ी देर में गर्म हो जाएगा, पर टाइम थोड़ा ज़्यादा लगेगा। पर जब बेबी भूख से रो रहा होता है, रात का टाइम है, हड़बड़ी होती है, अगर डैड्स फीड कर रहे हैं तो उनको तो और हड़बड़ी होती है, तो ऐसे में ये वार्मर मशीन जो है ना वो बहुत काम में आता है। तो मेरा जो वार्मर मशीन है मैं आपको उसका लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ से आप देख सकते हैं। पाँच महीने से मैं यूज़ कर रही हूँ, मुझे कोई दिक्कत नहीं आई है, बहुत ईजिली मिल्क को ये WARM कर देता है। मैंने आपसे सारे क्वेश्चन का आंसर जो है इस वीडियो में दे दिया है कि कैसे मैं एक्सट्रैक्ट करती हूँ, कैसे store करती हूँ और कैसे WARM करती हूँ। तो I hope आपको ये वीडियो जो है वो इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए। अगर आपको व्लॉग्स देखना अच्छा लगता है तो मेरे चैनल पे बहुत सारे व्लॉग्स हैं, मेरे डिलीवरी वीडियोज़ हैं, बेबी वीडियोज़ हैं, उनको चेकआउट ज़रूर कर लीजिएगा। फिलहाल चलिए इसी के साथ मैं मिलती हूँ आपसे अगली बार, तब तक आप लोग अपना ख्याल रखिए और मेरे वीडियोज़ को देखते रहिए। Bye bye.